कि अंदो तिन तरह का फाइल बनाएंगे मास्टर पेज स्टाइल सीट एंड वेरी फर्स्ट पेज डिफॉर्ट पेज तो हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं फाइल निव वेबसाइट प्रजेक्ट का एक नाम रख लिए मैं वेबसाइट विजल सी प्लस प्लस है यहां पर और यहां एस्पी डॉट इंपटी वेबसाइट है ओके ओके अब यहां पर एड निव उप्शन चूज करेंगे और सबसे पहले मास्टर पेज बनाएंगे इसके बाद स्टाइल सीट का पेज क्रिएट करेंगे राइट क्लिक एड एड निव आइटम स्क्रोल करेंगे स्टाइल सीट पेज के लिए स्टाइल सीट नाम ऐसी चोड़ देंगे स्टाइल सीट डॉट एड एक और फाइल क्लिएट करेंगे राइट क्लिक एड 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 निव आइटम वेब फॉर्म डिफॉर्ट और यहां पर सेलेक्ट मास्टर पेज करेंगे एड यहां से मास्टर पेज चूज कर लिया तीन फाइल हम लोगों ने क्रिएट कर लिया अब मास्टर पेज को डिजाइन करते हैं इसमें डीप के अंदर सीधा हम लो जाएंगे यहां पर एक टेबल क्रिएट करेंगे अहां डिजाइन में भी जाकर कर सकते हैं टेबल टी आर टीडी और सेम कोड को कॉपी कर देंगे फोर टाइम्स क्योंकि फोर रोज चाहिए टेबल में फॉस्ट रो है कंपनी नेम के लिए इजाम्पल के लिए ए बी सी इनकॉर्परेट नाम ले लिए लास्ट रो है कोपी राइट डिस्प्ले करने के लिए कोपी राइट एंपरसेंड कापी यह कापी राइट के सिंबल के लिए 2016 अब सेकेंड रोइए मेनु के लिए है मेनु के लिए हम लोग इवेल के थूट करेंगे फस्ट रोग फस्ट ऑस्ट अलाइट ए ह्रेफ है पर लिंग डिफर्ट पेश्ट मेनु का फस्ट अप्शन हम सेम चीज़ को कॉपी पेस्ट करेंगे फाइब टैंस और सेकेंड अबाउट थर्ड सर्विसेज फॉर्थ गैलरी और फिप्ट कॉंड़क्ट यहां पर ऐसी ऑप्शन सेट कर देंगे अबाउट सर्विसेज गैलरी और कॉंट कॉंट करते कंट्रोल के डी से हम इसे डिजाइन कर देंगे क्याँ और कर्दी यह अब हम डिजाइन ओप्शन में जाकर कर एक बद देखते हैं वारे डिजाइन कैसा क्रेट हो रहा है इस तरह से बन के आ रहा है टेबल का विर्थ सेट कर दें और इसे अलाइन कर दें टेबल विर्थ के लिए स्टाइल इक्वार्टू वेड्थ 1024 पिक्सल और अलाइन सीधा हम लोग अलाइन लिकर कर लें अलाइन इक्वार्टू सेंटर चेक करते हैं डिजाइन में इस तरह से हमारा लुक आगया अब हम थर्ड रोपे चलें यह सबसी इंपॉर्टेंट है थर्ड रो में यह जो क्रिएट हमारा हुए कंटेंट प्लेस वल्डर इसे कट करेंगे और थर्ड रो में पेस्ट करेंगे एक बार फिर से कंट्रोल केडी करेंगे इसी आटो आरेंज हो जाएगा और थर्ड रो का हाइट हम लोग सेट करते हैं इस तरह का हमारा डिजाइन आ रहा है अब हम हाइट सारे रो का सेट कर देते हैं फर्स्ट रो स्टाइल इकवाल टू हाइट अंडेट पी एक्स सेकेंड रो स्टाइल इकवाल टू हाइट 40 पी एक्स फॉर्थ रो इस तरह से हमारा पेज डिजाइन हो गया अब मेंडे की बारी यह प्लेस वोल्डर का प्लेस दिखा रहा है हम इसे वाटकल अलाइन के प्रूप में पोजिशन कर देंगे स्टाइल्स थर्डर के स्टाइल में लिखेंगे वाटकल अलाइन टॉप अब यह टॉप में आ जाएगा यह वो एरिया है जो हर पेज पे चेंज होगा जितने भी पेज हम बनाएंगे हर पेज में हम इस पोर्षन को चेंज करेंगे कि हेडिंग कॉमन रहेगा मेनू भी कॉमन होगा और फुटर भी कॉमन होगा अब मेनू को डिजाइन करता है मेनू के लिए इवल में एक आईडी हो लगाएंगे अईडी को टूप कोई भी नाम एक रख लिया मेनू और यही नाम स्टाइल सीट में भी हैस के साथ दिखेंगे हैस मेनू कि इससे कह यहां जैसा डिजाइन करेंगे यह रेफ्लक्त होगा मास्टर पेज में इसको इसके स इससाथ लिंक करने के लिए मास्टर पेज में स्टाइल सीट को टाइटिल के नीचे ड्राग ड्रॉप कर देंगे इस तरह सी यह फाइल सेसे फाइल के साथ कनेक्ट हो जाएगा अब हम डिजाइन कर रहे हैं इससे इवल डिजाइन हो जाएगा विर्थ 1024 PX डाग्राउन कलर सपोज एक कलर चूज कर लिया नेक्स्ट हैस मेनो एलाई मैंस इविल के निर जो एलाई है उसका डिजाइन हम लोग इसके थ्रू करेंगे विट्थ 180 PX height 30 PX padding top 10 PX padding left 15 PX padding right 15 PX एक जी इंपॉर्टेंट है float float क्यों करते हैं पहले हम डिजाइन चेक करते हैं design हमारे कैसा master page में reflect हो रहा है यह हमारे design है यह वार्टिकल ही आ रहा है इससे अगर हम horizontally करना चाहते है तो style seat में float left इसका weight हम लोग थोड़ा कम कर दा है 50 कर दिया 60 कर लेते हैं ऐसा design हमारा आ रहा है अब has menu li a हाइफिर लिंक का portion जो href है यह उसको design कर रहे है आ रहे हम है color white and font size 22 tx कर दिया और इसमें फॉंट साइज है कि एटीन पीएट्स कर लिए अब इसके होवर को डिजाइन करते हैं जब माउस को ले जाएंगा उप्शन पर उसका कलर कैसा होना चाहिए एक कलर हमने पिक कर लिया और फॉंट साइज को यहां नहीं होवर पे सेट करते हैं फॉंट साइज 20 पिक्सल कर लिया एक बर कंट्रोल केडी कर दिया आटोमेटिकली हमारा डिजाइन हो जाए गई है मास्टर पेज में इस तरह से डिकॉरेट हो गया यह मेनु के लेट में थोड़ा स्पेस यहां पे है इस स्पेस को हटाने के लिए मार्जिन लेफ्ट तो जीरो पिक्सल कर दें और कम करते हैं इसे माइनस 30 पिक्सल और इसे और बढ़ा देते हैं पैंडिंग लेफ्ट 25 लेकिन अगर हम यह करते हैं तो फिर सारे में चेंच करना पड़ेगा आभी हम इसे छोड़ देते हैं हुआ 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 है हुआ है है हम चाहें तो डारेक्ट यहां से कि साइज सेट कर सकते हैं 36 कि अलाइन कर दिया सेंटर है और अगर इसके बैक्ग्राउंड में कलर देना चाहते हैं हुआ है तो यहां पर जाकर स्टाइल वन है यहां पर बैक्ग्राउंड कलर एक कलर ले लिया और यही कलर फुटर में भी कर दें अगर यह कलर करेंगे हम हुआ है तो टेक्स्ट हमारा क्लेर नहीं दीखेगा टेक्सट को टेच्स कलर दे रहें वाइट दे ग्दे और ऐसी फुटर में भी कि है टेक्स्ट कलर वाइट है इसके लेप हैं थोड़ा मार्जीन चोड़ना दूड़ा इससेश हाए इसलिए यहां पे, ampersand NBSP, ampersand NBSP, three times, for three spaces, a, b, c, incorporate, और default page पे जाकर, यहां, यहां फिर से एक table ले ले, table, width set कर दे, style equal to, width, 10, 24px, height, 400px, tier, td, दो td हम बनाएंगे, td, इस, td का width set कर दे, style equal to, width, 724px, और इस, td का width लोक सेट कर दे, rest जाय, width, 300px, अब, second td के अंदर, हम फिर से एक table दालते हैं, table, tr, td, और एक और रो, इस, td में, इस, td को log in के लिए, विजर्ब करेंगे, और इस, td को, news and updates के लिए, control kd से design कर लिया, आप check करते हैं, look, इस तरह से look हमार आया है, table का width 100% करते हैं, style equal to width, 100%, or 280, 300 total है, 280, फोड़ा से gap शोड़ दिया, our first roka height, style equal to width, 150px, second roka width, sorry height करेंगे आपर, और यहां पर भी height, 250px, total 400 हमने इस रो के लिए रखा था, अब हमारा design इस तरह से आगे हैं, vertical align top करना होगा, td style equal to vertical align top and text align center, इसने भी बैसे style equal to vertical align top and text align center, और इस रो में यहां भी vertical align top हमने कर दिया, और design में जा करके, एक row नीचे आ गए, यहां पर थोड़ा हमें space देना चाहते हैं, space दे दिया, और welcome to home page हमने लिख दिया, save कर दिया, इस तरह से हमारे, हमारे files ready हो गए, बागे सारे file को भी मैसे design कर सकते हैं, अब हम preview चेक करते हैं, यह है, web.config file को modify करेगा हमारे accordingly, ok पर click करेंगे, एक बार menu option का में फिल से चेक करते हैं, करते हैं, height 40px, पार बार्बस, जुआ करते हैं, यहां पर यह जो बटन आ रहा है इससे सप्रेस करने के लिए CSS पेज में LIA में टेक्स्ट डेकुरेशन को डन करना होगा टेक्स्ट डेकुरेशन डन अब पेज को चेक किज़े और यह जो बुल्लेट आ रहा है बुल्लेट को सप्रेस करने के लिए LIA के अंदर LIST STYLE को NUN करेंगे इससे बुल्लेट सप्रेस हो जाएगा और उससे अंडरलाइन सप्रेस हो जाएगा आप जब हम आप्शन पे जाएगे यह बड़ा भी होगा और कलर भी चेंज होगा